आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमें यहाँ प्रश्न में दिया गया है कि सिद्ध करें कि वर्गमूल 11 एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो चलिए देखिए, हम इसे विरोधोक्ति विधि द्वारा हल करेंगे, है ना। विधि कौन सी है? विरोधोक्ति विधि, या फिर इसे विरोधाभास विधि भी कहते हैं। तो इसमें हम मान लेते हैं जो हमें सिद्ध करना है उसका उल्टा मान लेते हैं, ठीक है। माना जो वर्गमूल 11 है, है ना, वर्गमूल 11 एक परिमेय संख्या है, ठीक है। हमें सिद्ध करना अपरिमेय, लेकिन मानेंगे परिमेय, ठीक है। अर्थात हम वर्गमूल 11 को हम इस रूप में लिख सकते हैं ए बटे बी के रूप में, जहाँ पे जहाँ ए और बी दोनों सहभाज्य पूर्णांक हैं, ठीक है, सहभाज्य पूर्णांक हैं। अब सहभाज्य क्या होता है? देखिए, सहभाज्य का मतलब ये होता है कि ये दोनों सरलतम रूप में है, अर्थात इनमें उभयनिष्ठ गुणनखंड एक के अलावा और कुछ नहीं है ना। जैसे कि उदाहरण के लिए बता दूं, जैसे लिखा है तीन बटे पाँच, ठीक है, ये कहलाएंगे सहभाज्य पूर्णांक, क्योंकि अगर हम इनका गुणनखंड करें तो ये तीन गुणित एक, पाँच गुणित एक, तो इनमें एक के अलावा और कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता। या सरल भाषा में बोले तो जो और नहीं कट सकता, इसे और नहीं काटा जा सकता, ठीक है, ये होता है सहभाज्य पूर्णांक, है ना। तो ये याद रखना है कि इसमें एक के अलावा और कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ठीक है। अब हम करेंगे दोनों पक्षों का वर्ग, ठीक है। तो वर्ग करने पर यहाँ पे हमें मिल जाएगा, देखिए ग्यारह, है ना, इसका वर्ग ग्यारह हो गया, और ये हो जाएगा ए का वर्ग बटे बी का वर्ग, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, तो यहाँ से हम बी के वर्ग को इधर तिर्यक गुणा कर देते हैं, तो ये हो जाएगा ग्यारह बी का वर्ग बराबर ए का वर्ग, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, आप देख रहे हैं कि ए का वर्ग जो है ये क्या, इसमें ग्यारह एक गुणनखंड है, है ना, मतलब ए का वर्ग जो है वो ग्यारह से विभाजित हो जाएगा। तो यहाँ से लिखेंगे हम, चूंकि ए का वर्ग ग्यारह से विभाजित होगा, विभाजित होगा, इसलिए है ना ए भी ग्यारह से विभाजित होगा, है ना। जब कोई वर्ग संख्या पूरी तरह विभाजित होती है तो उसका वर्गमूल भी विभाजित होता है। जैसे उदाहरण ये अगर आपको समझ नहीं आया हो तो जैसे कि मैं लिख देता हूँ यहाँ पे 250, है ना, ये 250 है, तो मैं बोलूँगा कि ये जो 250 है ये पाँच के वर्ग से पूरी तरह विभाजित है। पाँच का वर्ग क्या होता है, पच्चीस, पच्चीस से विभाजित होगा। तो जब 25 से विभाजित है तो जिस चीज़ का वो वर्ग है पाँच से भी तो विभाजित होगा। इसलिए जब ये ये जो है ए का वर्ग है ना, ए का वर्ग क्या है, ग्यारह से विभाजित हो रहा है, ग्यारह के गुणनखंड के रूप में लिखा है ना, इसलिए ये ग्यारह से विभाजित है तो ए भी तो ग्यारह से विभाजित होगा, ठीक।
अब आगे बढ़ते हैं। तो जब ये 11 से विभाजित होगा तो हम ऐसा लिख सकते हैं 11 बी का वर्ग और ये 11 से विभाजित होगा मतलब ए को मैं लिख लूँगा 11 के के रूप का। ठीक है, ए को क्या लिख लूँगा, इसका मतलब मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ए बराबर ग्यारह के, मतलब ए जो है ग्यारह से विभाजित होगा। यहाँ पे के क्या है, के कोई भी पूर्णांक है, के पूर्णांक है। तो ये ग्यारह के हमने लिख दिया ए को, अब वर्ग है तो वर्ग लगा देते हैं। अब यहाँ से देखिए ग्यारह बी का वर्ग बराबर आ जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह गुणित ग्यारह, है ना, ग्यारह का वर्ग ग्यारह गुणित ग्यारह, और ये के का वर्ग। अब देखिए एक ग्यारह तो इससे कट जाएगा भागों के, तो बी का वर्ग बराबर क्या आ गया देखिए ग्यारह के का वर्ग। अब आप यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो बी का वर्ग है वो ग्यारह से विभाजित होगा, है ना, बी का वर्ग ग्यारह से विभाजित होगा, विभाजित है तो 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 बी भी ग्यारह से विभाजित होगा, जैसे मैंने पहले बताया, विभाजित होगा। अब देखिए बी भी ग्यारह से विभाजित हो रहा है और यहाँ पे हमने क्या सिद्ध किया था, ए भी ग्यारह से विभाजित होगा, है ना। मतलब इसका मतलब ये है कि ए व बी ग्यारह से विभाजित होंगे, विभाजित होंगे, यही आया ना इसका मतलब। अगर इसकी बात करें, ए ग्यारह से विभाजित होगा लिखा है यहाँ पे, और यहाँ पे लिखा बी ग्यारह से विभाजित होगा। तो जब ए और बी ग्यारह से विभाजित होंगे तो ए व बी सहभाज्य पूर्णांक नहीं है, है ना। क्यों नहीं है? क्योंकि अब इनमें केवल एक उभयनिष्ठ नहीं है, है ना। सहभाज्य मैंने क्या बताया था, जिसमें केवल गुणनखंड, उभयनिष्ठ गुणनखंड केवल एक हो, लेकिन यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे ग्यारह भी आ गया इनका उभयनिष्ठ गुणनखंड, है ना। चूंकि ग्यारह भी इनका उभयनिष्ठ गुणनखंड आ गया, इसलिए यह सहभाज्य नहीं है, जो कि हमारे कल्पना के विरुद्ध है। यहाँ पे हमने क्या माना था देखिए, ए और बी सहभाज्य है, ये माना था ना, तो जो कि हमारी कल्पना के विरुद्ध है, जो कि हमारी कल्पना के विरुद्ध है, ठीक है। तो हमारी कल्पना के विरुद्ध हो गया, तो हमने जो शुरू से मानते हुए आ रहे हैं वो सब गलत हो गया। अतः वर्गमूल ग्यारह एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। ये हमारा सिद्ध हो गया विरोधोक्ति विधि से। आशा करता हूँ आपको अच्छे समझ आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।